स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थी और संदर्या प्रचूर मात्रा में पाए जाते हैं जो बालों के हेल्थ के लिए काफी फाइदे मन माने जाते हैं नियमित अपने बालों में मुलतानी मिट्टी का प्रयोग करने से बाल सिल्की वशाइनी बनती है इसके साथ ही बालो को नैचरल तरीके से पेंपर करने के लिए शहद यानि हनी का इस्तमाल फूप किया जाता है शहद में कई ऐसे पोशक ततूप पाये जाते हैं जो बालो को अंदर से पोशन देने का काम करते हैं शहद बालो को महश्राइज करता है जिसे बालो में प्राकृतिक चमाकाने लगती है शहद के इस्तेमाल से हेयर फॉल नहीं होता है साती बाल मजबूत भी बनते हैं शहद में एंटि बैक्टिरिल प्रोपरटीज पाये जाता है जो स्केल्प में होने वाले संक्रमनों से बचा तो चौकाने वाला रिजल देखने को मिलता है तो फिर मुलतानी मिटी और शहद यानि हनी को अपने वालो में कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बनेरे इस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में दो चमच मुलतानी मिटी पाउडर ले ले इसके बार इसमें दो चमच शहट डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले यह बायी मिक्स कर लेगिर del क्रस्चे से में दो चमच क कि अचिंग कर अच्छी कर दो Scientific आर अचैनि अच्छों से खिर सकते ले चे दो जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हेर डाइब ब्रश की मदद से अपने पूरे बालों में अच्छे से अपलाई कर ले सुखने पर पानी से बाल धोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए बीक में दो से तीन दिन इस प्रोसेस को जरू ट्राय करे मुलतानी मिट्टी और हनी से बना पैक बालों के लिए काफी फायदमान माना जाता है इस पैक का नियमत इस्तमाल करने से हेर फॉल में तो कमी आती ही है साथी बाल सिल्की वशानी नजर आने लगते ही तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में मुलतानी मिट्टी के साथ शहर यानी हनी लगाने के कुछ बहतेर इन फायदों के बारे में जाने आशा है आपको हमारा ये वीडियो आवशे ही पसंद आया होगा हमारे नए ने स्वास्तिय और संदरी संबंधी जानकारियों को पानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आया हो तिसे लाइक और शेयर जरूर करे ताकि इसी तरह हम नए ने जानकारियां आप तख पहुचाते रहे तानिवान